दोस्तो चर्णोबिल नुकलियर डिजास्टर को इतिहास में हुआ अब तक का सबसे बड़ा परमाण दुरगटना माना जाता है क्योंकि इसकी वज़ा से हजारों बेगुनाह और मासूम लोगों की जान चली गई थी और साथ ही एक शहर पूरी तरह बरबाद हो गया था वैसे आप मेंसे जिन लोगों ने चर्णोबिल हाथसे पर बनी हमारी वीडियो देखी है वो इस दुरगटना के बारे में अच्छी तरह से जानते होंगे यू तो ये हाथसा बहुत जादा बड़ा था लेकिन एक्सपोर्ट्स बताते हैं कि ये इससे भी जादा भयंकर और विनाशकारी हो सकता था कहा जाता है कि इसमें आधा यूरोप पूरी तरह बरबाद हो चुका होता अगर सुसाइड मिशन पर भेजे गए वो तीन जाबाज अपनी जान को जोखी में डाल कर इस हाथसे को ना टालते दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लाखो करोडों लोगों की जान बचाने वाले वो तीन हीरो वाखिर कौन थे और उन्होंने किस तरह अपने इस impossible से मिशन को अंजाम दिया था तो चलिए दोस्तों अब बिना कोई देर किये इस वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे दोस्तों सबसे पहले हम इस खतरनाक हाथसे का जलक देते हैं जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था दरसल ये दुरगटना 25 अप्रेल 1986 के दिन युक्रेन के चेरनोबिल शहर में घटित हुआ था ये शहर युक्रेन की राजधानी कियेव से सिर्फ 90 किलोमेटर की दोरी पर मौजूद है और इस हाथसे से पहले इस शहर में लगबग 14,000 लोग रहा करते थे वैसे ये शहर आज भी अपनी जगह पर उसी तरह पड़ा हुआ है लेकिन अब यहाँ पर कोई भी इंसान नहीं रहता दोस्तों इस दुरगटना की वज़ा से पूरे शहर के अंदर खतरनाक रेडियेशन फैल गया था और इस रेडियेशन से बचने के लिए लोग अपना घर, प्रॉपल्टी और सब कुछ हमेशा के लिए छोड़ कर यहाँ से चले गए थे इतने लंबे समय से विरान पड़ा ये शहर अब दोस्तों एक घोश टाउन बन चुका है और ये इतना डरावना नजर आता है कि अब इसको दुनिया की सबसे खौपनाक जगहों में शुमार किया जाता है दरसल ये हाथसा चिर्णोबिल सहर के नियुकलियर पावर प्लांट में एक नियुकलियर रियक्टर के अंदर विस्पोर्ट होने के कारण हुआ था ये विस्पोर्ट इतना खतरनाक था कि इससे 50 लोगों की मौत तो मौके पर ही हो गई थी और डबलू एच्चो की एक रिपोर्ट के अनुसार लगबग 4000 लोग रेडियेशन के कारण कुछ समय बाद मौत का सिकार हुए थी इस हाथसे में और भी कई लोगों को हाई लेवल रेडियेशन लगा था जिनकी मौत भले ही उस समय नहीं हुई लेकिन उन लोगों के शरीर में कैंसर होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी यही वज़ा है कि इस दुरगटना में होने वाले कुल मौतों का हिसाब लगाना काफी ज़्यादा मुश्किल है और दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि ये हाथसा और भी ज़्यादा विनाशकारी हो सकता था लेकिन इसके बारे में जानने से पहले हम आपको आसान सब्दों में बताते हैं कि ये दुरगटना आखिर कैसे होई थी दोस्तों ये हाथसा उस पावर प्लांट में काम करने वाले कुछ वर्कर्स के एक छोटी सी गलती के करण हुआ था दरसल 25 अपरेल के दिन ये वर्कर्स रियाक्टर पर एक टेस्ट परफॉर्म कर रहे थे और इस टेस्ट के दौरान उनसे कुछ चीजे गलत हो गई जिसकी वज़ा से रियाक्टर की पावर अचानक से घट कर सिर्फ एक परसंट रह गई हड़ बड़ा हट में वर्कर्स ने रियाक्टर की पावर को तेजी से बढ़ाना चाहा लेकिन उनके ऐसा करने की वज़ा से पावर हद से ज़ादा बढ़ गई और रियाक्टर का इमर्जंसी सट डाउन सिस्टम पूरी तरफ फेलो गया ऐसा होने पर रियाक्टर के अंदर बहुत तेज भाप जमा होने लगा और कुछ ही देर में इसने रियाक्टर के 1000 टन वजनी धक्कन को एक जबरदस्त विस्पोट के साथ उड़ा दिया धक्कन हटने पर रियक्टर से रेडियेशन लीक होने लगा और हवा का रियक्टर में जाने से उसमें भयंकर आग लग गई इसके बाद पानी से बनी गर्म भाप जब जिर्कोनियम से मिली तो इससे रियक्टर के अंदर हाइड्रोजन गैस बनने लगा और हाइड्रोजन गैस के कारण रियक्टर में दूसरा विस्पोर्ट हुआ जो पहले विस्पोर्ट से कई गुना जादा बड़ा था और जैसा कि हमने आपको बताया कि इस विस्पोर्ट के कारण पूरे सहर में रेडियेशन फैलने लगा साथ ही उस चहर में ना तो इलक्ट्रिसिटी थी और ना ही फोन लाइन्स काम कर रही थी दोस्तों इस हाथसे की वज़ा से उड़ी धूल इतनी जादा मोटी थी कि लोगों को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था हर व्यक्ति अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रहा था इस विसफोट की खबर मिलते ही फायर फाइटर तुरंत ही आग बुझाने के लिए रियाक्टर के नजदीक पहुँच गये और कई घंटे लगातार मेहनत करने के बाद इस आग पर काबू पाया हाला कि ये आग तो बुझ गया था लेकिन रियाक्टर से रेडियेशन अभी भी लीख हो रहा था और इसको रोकने का उपाय उस समय किसी के पास नहीं था जिसकी वज़ा से रेडियेशन काफी लंबे समय तक इसी तरह लीख होता रहा और बाद में बड़ी मुश्किल से इसके रिशाव को रोका गया दोस्तों ये तो हुई उस हाथसे की बात जो 25 अप्रेल 1986 के दिन हुआ था अब हम आपको बताते हैं कि कैसे ये हाथसा और भी ज़्यादा बड़ा और विनाशकारी हो सकता था दरसल चरनोबिल 1-23-40 नाम की एक किताब में बताया गया है कि जिस रियक्टर में विस्फोट हुआ था उसके ठीक नीचे जमीन के अंदर पानी का एक बहुत बड़ा पूल था जिसका इस्तिमाल रियक्टर को ठंड़ा रखने के लिए किया जाता था इस हाथसे के कारण रियक्टर से लीक होने वाला गर्म रेडियो एक्ट्व मेटल पानी के उस पूल में लगातार गिर रहा था यहां काम करने वाले कुछ वरकर्स इस बात को अच्छी तरह समझते थे कि मेटल का जादा मात्रा उस पूल के अंदर नहीं जाना चाहिए क्योंकि गर्म रेडियो एक्ट्व मेटल के पानी में गिरने के कारण उसमें भाप बहुत तेजी से बन रहा था और अगर यह भाप इसी तरह बनता रहता तो इससे तीसरा विसफोर्ट होने का खत्रा था जो कि पहले दोनों विसफोर्ट से कई गुना जादा बड़ा हो सकता था इस तीसरे विसफोर्ट में बाकी बचे तीनों रियक्टर के साथ ही पूरा पावर इस्टेशन भी तबाह हो जाता इस किताब के लेखक ने ये अनुमान लगाया है कि इतना बड़ा विसफोर्ट यूरोप की लगबग आधी आबादी को खत्म कर देता और लगबग आधा यूरोप आने वाले सैकडो सालों के लिए इंसानों के रहने लायक नहीं रहता क्योंकि वहाँ पर जबर्दस्त रेडियेशन फैल चुका होता और ये बात सिर्फ किताब के लेखक ही नहीं बलकि बहुत से एक्सपोर्ट भी का चुके हैं दोस्तों इस हाथसे को टालने के लिए तीन लोगों की एक टीम बनाई गए और काम की गंभीरता को देखते हुए इस टीम को सुसाइड स्क्वार्ड का नाम दिया गया इस टीम में शामिल तीनों लोगों के नाम एलेक्सी, वलेरी और बोरिस था जिसमें दो लोग नुकलियर पावर प्लांट के वरकर थे जबकि एक व्यक्ति सोलजर था इन तीनों को कैसे भी करके उस पुल का पानी निकालने का काम सौपा गया था लेकिन दोस्तों ये काम सुनने में जितना आसान था असल में ये उस से कहीं ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि जिस बेस्मेंट में जाकर इन्हें पानी का वाल्व खोलना था वहां जान लेवा रेडियेसन फैला हुआ था और दोस्तों इतना ही नहीं ये बेस्मेंट पूरी तरह पानी से भरा हुआ था जिसकी वज़ा से इन लोगों को पानी के अंदर गोता लगा कर उस ड्रेन वाल्व को खोलना था वैसे इन तीनों को ये बात साब साब बता दी गई थी कि इस काम में उनका जाने का पूरा पूरा खत्रा है क्योंकि अगर ये अपने काम को सफलता पूरवक कर भी लेते हैं तो बाद में रिडियेशन के कारण इनकी मौत भी हो सकती है और दोस्तों ये लोग खुद भी इस बात को अच्छी तरह समझ रहे थे कि ये एक सुसाइड मिशन था लेकिन फिर भी इन जाबाजों ने अपनी जान की परवाह किये बिना इस मिशन पर जाने के लिए हामी भर दी योगि ये जानते थे कि अगर इन लोगों ने ये काम नहीं किया तो लाको करोणों बेगुनाह लोगों की जान खत्रे में आ जाएगी और यही सोचकर ये तीनों उस अंधेरे बेस्मेंट में जाने के लिए तयार हो गए दोस्तों ये सुनने में भले ही किसी फिल्म की कहानी के जैसा लगता है लेकिन ये कोई फिल्म नहीं बलकि एक सच्ची घटना है इन तीनों जाबाजों ने उस बेस्मेंट में गोता लगाने के लिए वेट सुट पहना और अपने हाथ में एक वाटरप्रूफ टार्ज ले ली और आखिरकार सारी तयारी हो जाने के बाद ये लोग उस रेडियेशन से भरे बेस्मेंट में कूद गए गुदने के बाद ये तीनों अलग-अलग दिसाओं में बढ़कर उस वाल्व को ढूडने लगे लेकिन पानी में उतरने के बाद इनी ये समझा गया कि बेस्मेंट का अंधेरा इनकी उम्मीद से भी जादा था और ये छोटी सी टॉर्ज इनकी कोई खास मदद नहीं कर पा रही थी इस पूरे बेस्मेंट में पाइप का एक विशाल जाल फैला हुआ था जिसमें उस छोटे से वाल्व को ढूडना घास के धेर में सूई ढूडने जितना बराबर था लेकिन फिर भी इन लोगों ने हिम्मत नहीं हारी और अपनी पूरी महनत से उस वाल्व को ढूडते रहे आखिरकार दोस्तों काफी देर ढूडने के बाद इन में से किसी एक व्यक्ति को वो वाल्व मिल गया और फिर इन तीनों ने मिलकर उस वाल्व को खोल दिया जिससे पूल का पाने ड्रेन होना शुरू हो गया बताया जाता है कि इस पूल में पांच मिलियन गैलन पानी भरा हुआ था और ये तीनों जब अपने इस मिशन में काम्याब होकर बेस्मेंट से बाहर आये तो बाहर खड़े लोगों ने तालियों और सीटियों के साथ इनका स्वागत किया इन तीनों ने खुद की जान को जोखिम में डाल कर करोडों लोगों की जान बचाई थी जबकि दुनिया इस सबसे पूरी तरह बेखबर थी और किसी को इन लोगों का नाम तक पता नहीं था जो लोग इस मिशन के बारे में जानते थे उन सभी को ये लगता था कि रेडियेशन के कारण इनकी मौत बहुत जल्दी हो जाएगी लेकिन दोस्तों असल में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ इस मिशन के बाद भी इन लोगों ने एक खुसहाल जिंदिगी बिताई और ये अपने आप में किसी चमतकार से कम नहीं था बाकी दोस्तों आपका ऐसे जाबाज लोगों के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं बाकी आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले आपका बहुमूल समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद